ये एक जीवन के लिए बहुत जरूरी चीज है, वह है आहार, वह है भोजन कितनी भी वड़ी अस्सीलाक की कार में कोई घूमता हो कितनी भी सुरक्षा उसके साथ लगी हो कितनी भी हीरे मोती के आभूशन पहनता हो कितने भी कीमती वस्तधारन करता हो अरे चाहे गरस्त हो या सन्यासी हो अमीर हो या गरीब हो रिलाइंस वंदू हो, टाठा विरला हो एक बात याद रखना है, इन सब के पास गाडी, मोटर, कार, बंगला तो महंगा हो सकता है इन सब के पास अपार दौलत का ढ़ेर हो सकता है लेकिन एक गरीब हो या अमीर हो एक बात इश्मरण में रखे खाना तो गेहूं पढ़ता है आटे की रोटी पढ़ती है और पीना पानी ही पढ़ता है खाएगा तो वही 50-60 रुपे किलो का आटे का रेट क्या है भई? 20 रुपे किलो 30 रुपे किलो मेरे तो कुछ लपड़े ही नहीं है मैं, यह दो तुम aí ब मोलओ आटे डाल का भाव नहीं मालम मुझे का है का भाव मालम? वह 20 रुपे 30 रुपे किलो का आटा ही खाएगा अमीर के घर में भी इतना ही किलो का आटा मिलेगा ज़्वदा से ज़्यादा तो आदमी रोटी खाएगा रेक बात इश्मरण में रखना कितने भी शर्वतों के गिलास भरे रहे लेकिन जब प्यास लगती है तो हमारी निगाहे मीठे मीठे सर्वत पे नहीं जाती हमारी निगाहे जूस पर नहीं जाती हमारी निगाहे तो पानी पर जाती है क्योंकि नियम है कि प्यास पानी से बुझती है और भूख रोटी से मिठती है कितना भी बाहर खा लेना होटलों में खा लेना कहीं भी भोजन कर लेना लेकिन जो संतुष्टी घर के भोजन में मिला करती है वो दुनिया में कहीं भी प्राप्त नहीं हुआ करती है मा के हाथ की बनी हुई दो रोटी और चटनी बड़ी स्वादिश्ट हुआ करती है बड़ी पॉस्टिक हुआ करती है तो कितना भी बड़ा आदमी हो खाएगा आटा पिएगा पानी इसके अलावा और कुछ जीवन के आधार नहीं हो सकते है आहार कैसा होना चाहिए आई उर्वेद कहता है कि भोजन करने के एक घंटे बाद तक पानी नहीं पीना चाहिए हमारा तो गड़बड हो जाएगा सब वो नियम पाल लेगे हमें तो एक घंटे में सब निप्टा ना है काहे कि भोजन के एक घंटे बाद तक पानी मत पियो यदि स्वस्त रहना है बूचा गया कि एक घंटे तक पानी क्यों ना पिये कैसे चलेगा बोले इसलिए पानी ना पिये क्योंकि पेट में जहां भोजन की पाचन क्रिया होती है उसे जठर कहते है और उस जठर में एक अगनी जलती है जिसे जठरागनी कहते है भोजन जब बनता है रसोई में तब भी आग में पकता है लेकिन वो अभी पूरा पका नहीं है हकीकत में तो भोजन आग में पकने की बाद पेट के भीतर जो जठरागनी है वहां जाकर के भोजन का फिर से पाचन होता है फिर से उस भोजन को उस अगनी में पचाया जाता है और जो लोग भोजन के बाद पानी पी लेते हैं तुरंत तो कहते हैं पानी और आग का बैर हुआ करता है आग को पानी बुझा दिया करता है यदि पानी को आप पी लेंगे तो वह जटरागनी को सांथ कर देगा और जटरागनी यदि थंडी पड़ गई तो भोजन पड़ा पड़ा सड़ता रहेगा वह पाचन क्रिया नहीं हो पाएगी इसलिए जिन लोगों को निरोग रहना है ऐसा आयरवेज सास्त्र में देख रहा था उसमें लिखा कि पानी कभी भी भोजन के तुरंत बाद नहीं पीना चाहिए यदि आपको स्वस्त रहना है यदि आप इस प्रिक्रिया से चलेंगे तो सायद आपको डॉक्तर के पास जाने की जरुवत ना पड़ेगी दूसरा नियम उसने बताया बड़ा मज़ा आ रहा था मुझे पढ़ने में कि पानी एक घंटे बार जब आप पियें तो थंड़ा पानी नहीं पियें के लिए कहकर गए कि कच्छे पानी का जीवन में उपियोग नहीं करना चाहिए पानी चान करके और उबाल करके फिर थंड़ा हो जाए फिर उस पानी को आप पीजिए आपको कभी बीमारी नहीं आएगी तीसरा नियम बताया कि पानी जब भी पियें तो ऐसा गटगट करके ना पियें पानी जब भी पियें तो चाय की चुस्कियों की तरह पियें थोड़ा थोड़ा पानी पियें इकटा जो पानी पीते हैं उनके बीमारीयों का जन्म हो जाया करता है यह तो हुई एक भोजन की प्रक्रिया कि हमें कैसा भोजन करना चाहिए चुस्की में पानी इसलिए पीओ और सबसे पहले उठते ही साथ आदमी को पानी पीना चाहिए क्योंकि जो मुख की लार होती है वह अच्छार होती है वो पेट में अमल बना करता है इसलिए जब पानी में लार मिल करके जाती है तो वह अमल को सांथ करती है और पेट को बहुत अच्छा रखती है ये नियम जो बतलाए गए मानिवर मैं तो पालन करने ही पाऊंगा क्योंकि मेरी तो आहार की प्रक्रिये ही ऐसी है कि मुझे तो सब कुछ उसी समय करना है चौविस घंटे में एक बार तो ये सारे नियम मैं कह सकता हूँ जो दिन भर भोजन करते हैं उनके लिए आयरुवेद सास्त्र में लिखा काया है कि इस तरह से भोजन करें भगवान महावीर ने तो अपने साध्मों को कहा कि चौविस घंटे में एक बार ही भोजन करना उसी समय अन उसी समय भोजन उसी समय पानी जो चौविस घंटों में एक बार करते हैं उनके आहार पचाने की प्रक्रिया अलग होती है और जो दिन भर भोजन करते है उनके पचाने की प्रक्रिया अलग हुआ करती है दौनों के सिस्टम अलग है लेकिन मैं आप से यही निवेदन करूँगा भोजन यदि इस क्रम से लिया जाएगा आपके जीवन में कहा है आईरवेद सास्त्र में कहा है उसके घर में कभी बैद नहीं आते हकीम नहीं आते डौक्टर नहीं आया करते है आप स्वस्त भोजन करिए आप सुद्ध भोजन करिए आप शाकाहारी भोजन करिए मान सहार हजार हजार रोगों को जन्म दिया करता है मानिवर्द भारत की संस्कती है भगवान रिशप्देव ने दो संस्कती दी एक रिशी की संस्कती दी और एक क्रशी की संस्कती दी रिशी इस देश की आत्मा है और क्रशी उसका सरीर है रिशी और क्रशी के संस्कती और शब्विता में रहकर आदमी यदि अपना खान पान नहीं सुधार पाया तो एक बात याद रखना जिनका खान पान सुध नहीं होता उनका खान दान सुध नहीं होता और जिनका खान पान सुध होता है उनका खान दान सुध हुआ करता शुधी रखिए भोजन की क्या खाना कब खाना कितना खाना एक बार खाए सो योगी दो बार खाए सो भोगी तीन बार खाए सो रोगी और चार बार खाए तो मृत्यू जरूर होगी ध्यान रखना हमेशा ज़्यादा खाने वाला मरता है अस्पतालों में जाकर देखना एक व्यक्ती ने मुझसे पूछा कि महराज आप 24 घंटे में एक बार अन जल लेते हैं आप कैसे इस जीवन को जीते होंगे में इनका ध्यान रखना खाने वालों से जादा अच्छा हमारा जीवन हुआ करता है और आपने जिन्दगी में कभी ये नहीं देखा होगा कि किसी जवान संथ की मौत हो गई रेयर केस होते हैं कभी जबी कोई दुरघटना गट जाए बाकि हर संथ अपनी पूरी आयो जीया करता है वह समय से पहले मृत्यू को प्राप्त नहीं होता है और बैग्यानिक कहते हैं एक भी ग्रस्त ऐसा नहीं है इस युग में जो अपनी पूरी मौत जीत, पूरी जिन्दगी जीता हो हर आदमी अपनी लाई हुई आयो में से कुछ कम ही जीवन जीता है और दुनिया से विदा हो जाया करता है यदि आप सो वर्स की आयो लेकर आये हैं तो साइंस कहता है आप 90 साल ही जी पाएंगे 95 साल ही जी पाएंगे आप सो वर्स नहीं जीएंगे सो वर्स वहीं जीएगा जो अपना खान पान और आचार विचार अच्छे रखता है वह दीरगाई हुआ करता है और जिसका खान पान अच्छा नहीं होता वह समय से पहले दुनिया से विदा हो जाया करता है ध्यान रखिए खान पान अच्छा रखिए क्या-क्या खाते हैं इस मूँ को नगर निगम का कचड़े घर का डिबबा मत बनाओ कि जो आया वो मूँ में डाल लिया जो आया वो मूँ में डाल लिया अरे मेरे भाई इसा हिंसा ग्रेश में हिंसा का बाता बरण बन रहा है बड़ी तेजी से मानसाहार हमारी च्छाती पर बैठ रहा है सौख बन गया मानसाहार आधुनिकता समझी जाने लगी महाजन कौम के बच्चे में अब मानसाहार की उरागे बढ़ने लगे है इससे बड़ा संसकती का हिरास दुनिया में कोई दूसरा नहीं हो सकता है मानसाहार आदमी का आहार नहीं हो सकता है मानसाहार एक अभिशाप है मानसाहार एक जीवन के लिए एक बहुत बुरा हिंसक कलंक है जो आदमी अपने जीवन में चंद खुशियों के लिए मानसा हार किया करते है मानिवर किसी का जीवन उजाड के अपना जीवन जीना और किसी का पेट थाड के अपना पेट भरना ये कहां की मानवता हुआ करती है ये कहां की इंसानियत हुआ करती है हम तो उस देश के लोग जहां जीयों और जीने दोके नारे दिये जाते हैं वहां पर हिंसा का तंडव नत्धुरा है अहिंसा की जैगोसी नहीं करना है हम सब अहिंसक समाज को मिलकर हिंसा का जोरदार बिरोध भी करना पड़ेगा हिंसा के खिलाप एक जंग लड़ना होगी हिंसा के खिलाप एक लड़ाई लड़ना होगी मैं तो ये कहता हूँ लाखो करोडो रुपे दान देकर जो मंदिर बनाते हैं मैं कहता हूँ अपनी सौपचास साल की जिंदगी में यदि एक मान्साहारी को तुमने साकाहारी बना दिया, हजार हजार मंदिर बनाने का फुर्ण आपको उप्राप्त हो जाएगा, कितने जीवों को जीवन्दान मिलेगा, कल एक बंदू मेरे पास आए, क्या नाम तो, अभी यहीं पर बैठे हुए है, सुरेश पहलवान, क्या नाम पहलवान और वो पहलवान सब कुछ खाता था, लेकिन ना जाने क्या हुआ, टीवी से प्रवचन सुन सुन करके, उश पहलवान ने कहा, कि आपकी बाणी को सुनने मैं रो जाता हूँ, और अपनी जिन्दगी से मैंने हमेशा हमेशा के लिए मान सहार का त्याक कर दिया है, ध्यान रखिए, मैंने का पहलवान, अब तुमने हकीकत में पहलवानी का काम किया है, मान सहार, लोगों ने कहा होगा, पहलवान हो, ताकत कहां से मिलेगी, लोगों के मन में ये ब्रहम भरा है कि मांसाहार से ताकत मिलती है लोगों के दिमात में ये भ्रांती है कि मांस खाने से शक्ती मिलेगी कहां से शक्ती मिलेगी मैं आपके सामने अपने विचार रखाओ यदि मांस में ताकत होती प्रकती ने कुछ प्राणी मानसाहारी बनाए है कुछ शाकाहारी बनाए है लेकिन मनुष्ट को संपूर्ण रूप से साकाहारी बनाया है ये मनुष्ट में भेद नहीं किया ये जानवरों में भेद किया है मानसाहारी और साकाहारी जानवर होते है मनस तो केवल शाकाहारी हुआ करता है मांस अहार उसकी प्रकति नहीं होती है एक आदमी से मैंने पूछा मांस क्यों खाते हो अरे बोले ताकत मिलती है मिनका मांस से ताकत मिलती है अरे ताकत के लिए मांस तो भगवान ने तेरे सरीर में देही लखा है अब किसी और का शरीर का मांस अपने सरीर के भीतर क्यों लाता है ये विक्रती है तुम्हें जितने मांस की जरूरत है उतना भगवान ने तुम्हारे सरीर में भर रखा है तुम्हें जितने सा ताकत की जरूरत है उतनी ताकत ईश्वर ने तुम्हारे अंदर पैदा करके रखी है ईश्वर के उस खेल के साथ खिलवार करने का प्रयास मत करिये ताकत शाकहार में है ना की मानसहार में सेर साकहारी होता है या मानसहारी बोले सेर की पूछ रहा हूं तुम सबा सेरों की नहीं पूछ रहा हो शाकाहारी होता है या मान साहारी मान साहारी बैल साकाहारी होता है या मान साहारी शाकाहारी एक बात बताओ मेरे भाई एक बैल अपने जीवन में लाखों खेत जोत देता है और एक सेर अपने जीवन में कितने खेत की जुताई करता है मैं आप से पूछ रहा हूँ आज तक किसी भी सेर ने एक खेत नहीं जोता होगा और बैल जो मांस नहीं खाता शाकाहार करता है पूरे दिन हल ले करके पूरे खेत को जोतने की ताकत रखा करता है बोल ये बैल में ताकत है या शेर में बैल की पीट पर बोज रखो बैल गाड़ी खीच करके ले जा सकता है कभी किसी सेर गाड़ी देखी आपने अपनी जिंदगी में कि दो सेर जोते हुए हो और आदमी माल ले करके चल रहा हो हरे सेर के ऊपर हजार किलो ही कुछ बजन क्या सौ किलो भी रख दो तो बैठ जाएगा और हजार किलो बजन हमारा बैल खीचते हुए ले जाता है क्योंकि वो साकाहार करता है और सेर जितने भी मान सहारी पसू है किसी काम के दे है कुता मान सहारी है बोजा ढोएगा खेट जोतेगा सावान ढोएगा बिल्ली मान सहारी है ले जाना किसी दिन बजार में सबजी की डोल्ची रख देना उसकी पीट पर चारों पैर फैल जाएंगे जी बाहर आ जाएगी ध्यान रखिए सोचना है गोड़ा साकाहारी है या मान सहारी है बोलिए शाकाहारी है वह गोड़ा कहा जाता है जब ताकत की जरुवत होती है तो कोई भी नहीं कहता सेर जैसी ताकत हर व्यक्ती कहता है होर स्भावर होना चाहिए गोड़े जैसी ताकत होना चाहिए साकाहारियों की ताकत क्यों मांगी जाती है मांसाहारी पस्वों से ताकत की बाते क्यों नहीं की जाती है एक सेर की ताकत देखो और एक साकाहारी हाती की ताकत देखना हाती साकाहारी होता है लोग कहते हैं कि मांसाहार से तंदुरुस्ती मिलती है हाती से बड़ा पहलवान कौन सा सेर बन कर पैदा हो गया मेरे भाई अरे सेर जैसे लोग भी सेर जैसे जानवर भी जब हाती पर अटेक करते हैं तो सामने से नहीं करते पीछे से किया करते हैं इसका मतलब मांसहार कायरता सौपा करता है और साकाहार भीरता सौपा करता है हाती सामने जाए तो सेर खबरा जाया करता है ज्यान रखे यह ताकत है शाकाहार के मुझे समझ नहीं आता कि मानसाहारी लोग साकाहारी पसु का ही मानस खाते है मानसाहारी का कोई नहीं खाता है बिचार करना हर मांसाहारी साकाहारी पसु को मार कर खाएगा बकरी खाएगा भेड खाएगा गाय कर मांस खाते हैं लोग भेंस का मांस खाते हैं लोग अब आप बताएए जिन जिन का मांसाहारी मांस खाते हैं वो सारे पसु शाकाहारी हुआ करते हैं क्योंकि साकाहार में ही ताकत है साकाहार में ही जीवन है आज तक किसी ने सेर का मांस नहीं खाया होगा है कोई मांसाहारी दुनिया में जो सेर का मांस भक्षन करता हो हर कोई साकाहारी पस्वों का मांस भक्षन करते है कोई ताकत नहीं है मान सहार में ये तो जानवर के उधारण थे और इंसानों के रूप में यदि देखो तो जैन मुनी को देखना दिगंबर मुनी को देखना 24 गंटे में एक बार भोजन और एक बार पानी बीमार भी हो जाएं तो दवाएं भी उसी समय चलेंगी 24 गंटे तक कुछ लेते नहीं है मुँ में पानी की बूंद नहीं डालते है मृत्यों का छड़ भी आ जाए तो एक टाइम भोजन की प्रतिग्या को कभी भंग नहीं किया करते है अब आप सोचिए 24 गंटे में एक बार जिगंबर मुनी पानी और अन लेता है वह भी सुद्ध साकाहार लेता है साकाहार ही नहीं सुद्ध साकाहार जिसकी भोजन साला में कभी आलू प्याज और लेसन जैसी चीज़ें भी नहीं आया करती है अब आप बताएए किसी मानसाहारी को बुला लाना मेरे सामने और मैं साकाहारी साधो और एक मानसाहारी को खड़े कर देना और से बोलना कि चल महराज के साथ मैं 35 किलो मीटर चलने की ताकत रखता हूँ लेकिन मानसाहारी पांच किलो मीटर में ठेर हो जाएगा सास फूल जाएंगी हरे दस सीड़ी चढ़नी पाता और सीना ऐसा चलता है जिसे लुहार की दोकनी चल रही हो ये मानसाहार की ताकत है विचार करिए तीस किलो मीटर चालीस किलो मीटर पैडल चलता है जैनसन शाकाहार के दंपर और अच्छे अच्छे मान सहारियों से कहूंगा अपने सरीर का एक रौम खीच कर दिखाना ये साकाहारी चार महिने में बालों को उखाड करके फैक दिया करते हैं कहां से आती है ये ताकत उस्तरे का प्रयोग नहीं करते कैची का प्रयोग नहीं करते छुरे का प्रयोग नहीं करते बाल बड़े होते ही हाथों से उखाड के फैक दिया करते हैं 24 घंटे में शाकाहार एक बार भी किया जाए तो 23 घंटे हमें ताकत और एनरजी प्रदान किया करता है एक बात सोचे किसमें ताकत जादा है शाकाहार में ताकत है मानिवर्द खान पान पर ध्यान दो लोग कहते हैं कि साकाहार में स्वाद होता है मानसाहार में स्वाद होता है कोई स्वाद नहीं होता मानसाहार में एक साकाहारी सबजी बनाना लोकी बनाना तोरे बनाना कितना मिर्च मसाला लगेगा एक एक चमच लगेगा और एक मांस बनाना कितना मिर्च मसाला लगता है हरे जिसमें सो लोगों की सबजी बन जाए वहां अकेले एक मांसाहारी का भोजन बनता है अकेला उसमें लगता है उतना मिर्च मसाला आप बिचार करिए मिर्च मसाला मांसाहार में जादा क्यों लगता है क्योंकि मांस में स्वाद नहीं होता है स्वाद तो शाकाहार में हुआ करता है धनिया है, मिर्च है, गरम मशाला है, घी है ये सब साकाहार ही हुआ करते है और जब तक मांसाहार में साकाहार ना डाला जाए उस मांस में कोई स्वाद है इसका मतलब है खाता मांस है लेकिन स्वाद तो साकाहार का लिया करता है जाएका तो साकाहार से आता है कौन कहता है कि मान स्वादिष्ट होता है मानिवर कहते हैं उसका रंग उसकी सुगंद मान सहार में कोई रंग और कोई सुगंद नहीं सारी सुगंद हमारे साकाहारी मसालों के माध्यम से आया करती है अब आप बताईए मेरे भाई जब आप बीमार हो जाते हैं तो डॉक्टर हलका भोजन करने को बोलता है या मानसाहार करने को बोलता है बोलिए बड़े से बड़े मानसाहारी को भी डॉक्टर कहता है तेरा पाचन तंत्र बिगड चुका है खिचडी खाना और दलिया खाना हलकी सी किचडी लेना बरना तेरी बीमारी जाएगी नहीं बिचार करिये यदि मानसाहार से स्वास्त मिलता तो डॉक्टर मानसाहार क्यों नहीं लिखता है क्यों वै साकाहार में भी हलका भोजन कहता है इसका मतलब मानस को पचाने में सरीर में आतों में ताकत जादा चाहिए और दलिया पचाने में ताकत नहीं होती तो भी आते उसे पचा दिया करती बिचार करिए आप इसी कौन सी बात है जिसे आदमी जीवन में मांसा हार किया करता है कौन सा लाभ है आज जिदनी बीमारिया पस्मों को होती है मांस के साथ साथ उनकी बीमारियां भी तुम्हारे पेट में जाती है और एक बात याद रखना आज अस्पताल में जाकर देख लेना अस्पताल कोई जादा दूर नहीं सामने ही बनी हुई हो एक पेन और कागज लेकर जाना तो देखना साकाहारी मरीद जादा है या मांसाहारी मरीद जादा है आप जाकर के देखना यदि दस प्रतिशत साकाहारी बीमार पड़े हैं तो नभे प्रिस्ट मांसाहारी लोग अस्पतालों में पड़े हुए हैं ज्यान रखेना ना मानसाहार स्वास्थ देता है ना मानसाहार स्वाद देता है ना मानसाहार सुगंद देता है ना मानसाहार ताकत देता है और एक बात याद रखना जितने में एक किलो मानसाता है उतने में हमारे यहां चार किलो सब्जियां आ जाया करते हैं हरी सब्जियां मेरे भाई कितने लोग हरी सबजी में बैठ करके एक साथ मिल बैठ कर खा सकते हैं मेंगा पढ़ता है ये मान सहार सस्ता होता है साकाहार स्वास्त वर्दक होता है साकाहार फिर क्यों आदमी खाता है इने किसी की प्राणों की हत्या करके अपना जीवन जीना एहमान भी तान नहीं हुआ करती है मेरे